कांग्रेस के सबसे बड़े चेहरे राहुल गांधी ने वायनाड से पर्चा भर दिया आज। तो uttar pradesh में कांग्रेस कार्यकर्ताओं में निराशा फैलना स्वाभाविक है। Amethi और रायबरेली, गांधी पट्टी की ये दो सीटें बाट जो हो रही हैं कि दस जनपथ में कोई फैसला हो तो पता लगे Amethi और रायबरेली से कोई गांधी लड़ेगा कि नहीं। चर्चा बहन जी की, बहन जी की भी है, दीदी की भी है और भैया की भी है, लेकिन भैया ने आज पर्चा भर दिया और उनके साथ बहन जी भी थी। ये हाल तब है जब सोनिया गांधी uttar pradesh छोड़कर जा चुकी हैं, वो राजस्थान से राज्यसभा की सदस्य हो गई। यानी अगर Amethi और रायबरेली से राहुल और प्रियंका में से कोई नहीं लड़ा तो जवाहरलाल नेहरू और मोतीलाल नेहरू का के समय से जो uttar pradesh गांधी परिवार की राजनीति का केंद्र बिंदु रहा, उससे गांधी परिवार आउट हो जाएगा। विपक्ष, विपक्ष के गठबंधन का एक दल कांग्रेस, उसकी स्थिति ये, दूसरा दल समाजवादी पार्टी जो लीड कर रहा है गठबंधन को, वहां स्थिति ये कि बदायूं से Shivpal चाचा कह रहे हैं हम नहीं लड़ेंगे, आदित्य लड़ेगा मेरा बेटा। उन्होंने जगह जगह से प्रस्ताव पारित करा दिया, चिट्ठी लिख दी Akhilesh yadav को कि आदित्य ही लड़ेगा। और तर्क ये कि 26 साल की उम्र में जब Akhilesh लोकसभा लड़, लड़ सकते हैं तो आदित्य क्यों नहीं, नई पीढ़ी को आगे आना चाहिए। मुरादाबाद में एसटी हसन का दर्द कम नहीं हो रहा। रुचि वीरा आनंद आजम खान के कारण उम्मीदवार तो बन गई, लेकिन एसटी हसन की आंख के आंसू रुक नहीं रहे। वो आंसुओं वाली बगावत कह सकते हैं आप उसको। कई बार आक्रोश वाली बगावत होती है और कई बार आंसुओं वाली बगावत हो सकती है। वहां ऐसा संकट, रामपुर में पता ना नहीं लग रहा क्या स्थिति बनेगी, आजम खान का ऊंट किस करवट बैठेगा, बहिष्कार होगा कि नहीं होगा। मेरठ में पता ही नहीं कितने लोगों ने फार्म भर दिया और फार्म खरीद लिया है। Akhilesh जी किसी की टिकट, जिसको टिकट देते हैं चार दिन बाद उसका होल्ड कर देते हैं, दूसरे को दे देते हैं, फिर दूसरे का होल्ड करके तीसरे की खोज में निकल जाते हैं। मेरठ की स्थिति ये। और सबसे बड़ी बा-, बात, जैसे Amethi कांग्रेस के लिए, वैसे ही kannauj समाजवादी पार्टी के लिए। वो यादव पट्टी है, ये गांधी पट्टी है, उसको आप कह सकते हैं सपा पट्टी, यादव पट्टी, कुछ भी कहिए। कन्नौज, वहां से नेताजी रहे सांसद, वहां से Akhilesh जी का राजनीतिक जीवन वहीं से शुरू हुआ और वहां वहीं से डिंपल यादव की संसदीय जीवन की शुरुआत हुई उसी कन्नौज से। उस कन्नौज में अभी तक तय नहीं कर पा रहे हैं Akhilesh जी, वो खुद लड़ेंगे, उनके परिवार के तेज प्रताप लड़ेंगे जो लालू यादव के दामाद हैं, या धनीराम वर्मा की बिटिया लड़ेगी, या कोई चौथा लड़ेगा। मीटिंगें जारी हैं, रायशुमारी जारी है, लेकिन फैसले का अभी इंतजार हो रहा है। तो कुल मिला के तस्वीर ये बन रही है, इंडिया गठबंधन, दो बड़े दल कांग्रेस और समाजवादी पार्टी, दोनों में उम्मीदवारों को लेके उहापोह, उठापटक और दोनों में बड़े चेहरों पर सस्पेंस अभी कायम है।